Hello everyone, I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आप लोगों के ही पॉपुलर डिमांड पर मैंने कुछ सेशंस रिकॉर्ड किया है आपके लिए, जो कि आने वाले 11th jpsc एग्ज़ाम के लिए यूज़फुल रहेंगे, है ना। अगर आपके पास प्लान नहीं है किसी भी एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करने के लिए, ठीक है, तो उससे बुरा कुछ नहीं हो सकता है। कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट इतना ज़्यादा है आजकल कि आपको एक प्रॉपर स्ट्रेटजी और प्लान के साथ आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है। रैंडमली कुछ भी करते रहेंगे तो कई बार जो है आ, वैसा सफलता नहीं मिल पाता है जैसा कि आप एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये जो वीडियो है बेसिकली जो पुराने स्टूडेंट्स होंगे उनको कई बार रिपीटेटिव भी लग सकता है, क्योंकि over a period of time मैंने इन सारे चीज़ों को बीच बीच में कभी-कभी डिस्कस किया है, तो मे बी आपको ये रिपीटेटिव लग सकता है। बट यहाँ पर क्या किया है मैंने कि आपके हर एक डाउट को, एक एस्पिरेंट के मन में जो भी डाउट आ सकता है, है ना, उन सबको यहाँ पर मैंने कंसोलिडेट करने की कोशिश किया है और सबका जवाब आपको देने का प्रयास यहाँ पर किया गया है। ओके, तो इसको आप देखिए, ये सिर्फ फर्स्ट सेशन है, इसके अलावा भी और कई सारे वीडियोज़ हैं जो आपको देखना चाहिए, ठीक है। आने वाले टाइम में मैं कंटिन्यूसली उसको रेगुलरली उसको जो है अपलोड करता रहूँगा, उसको आप देखिए और अपना सारा कन्फ्यूज़न जो है आप मिटाने का प्रयास कीजिए। इन सारे सेशंस को देखने के बाद भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट छोड़िए नीचे, है ना। मैं लास्ट में अगेन आपके सारे कमेंट्स को देखूंगा और उसको रेगुलराइज करके एक सेपरेट डाउट क्लियरेंस अगेन एक सेशन में आपके लिए बना दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी बातें मैं शेयर करूँगा आप मेरे अपने अनुभव पर आधारित होगा, है ना। हमारा जो भी अनुभव रहा है यूपीएससी, बीपीएससी या JPSC में, उन सब पर ये बेस्ड होगा, ठीक है। अगर ये 11th jpsc की तरफ डायरेक्टेड है तो डेफिनेटली यहाँ पर छठे JPSC का हमारा अनुभव जो भी रहा और साथ में JPSC का अभी तक मेंस तक जो भी अनुभव रहा है वो सब में भी आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा 11th jpsc अटेम्प्ट करने से पहले। ओके, तो और एक जो सिक्स्थ JPSC का इंटरव्यू का एक्सपीरियंस के लिए आप में से कई लोग रिक्वेस्ट किए हैं, उसको मैं एक दो दिनों में आपको दे दूंगा, ठीक है। वहाँ पर और इंटरव्यू में क्या कुछ हमारे हिसाब से क्या अच्छा हो सकता है, क्या बेस्ट प्रैक्टिस हो सकता है जो आपको अपने अंदर इनकलकेट करना चाहिए वहाँ पर जाने से पहले, उन सब बारे में थोड़ा सा मैंने वहाँ पर डिस्कस किया है, ठीक है। तो एक दो दिनों में आपको मैं वो दे दूँगा। तो वो तो हो गया आपका डिफरेंट थिंग जो कि सातवीं JPSC के इंटरव्यू से रिलेटेड है। फ़िलहाल यहाँ पर आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर कुछ ऐसा बात हम लोग जानने और समझने की कोशिश करते हैं जो कि बहुत ही बेसिक है और आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए आगे बढ़ने से पहले। ओके, तो सबसे पहला जो सवाल एक एस्पिरेंट के मन में उठता है कि मुझसे होगा या नहीं, ठीक है ना, कैन आई डू इट. तो ये जो है सो बिल्कुल आप अपने दिमाग में निकाल दीजिए। यहाँ पर कुछ मिथ्स भी है मार्केट में फैला हुआ है ना, हालांकि ये सब धीरे धीरे डिमोलिश होता जा रहा है जैसे जैसे आईटी और इसका प्रसार हो रहा है। तो हम लोग विभिन्न वीडियोस देखते हैं सक्सेसफुल कैंडिडेट्स के, है ना, जो कि जिनका कि मे बी स्कूलिंग या कॉलेज के टाइम उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहता था, लेकिन वो सब फिर आगे चलकर जो है सो आप स्टेट पीएससी तो क्या यूपीएससी भी आराम से वो लोग क्वालिफाई करते हैं। तो ऐसे लोगों के मतलब कहानियों से जो है भरा हुआ है इंटरनेट। तो ये सब बात तो बिल्कुल अपने दिमाग से निकाल ही दीजिए कि आपका पास्ट रिजल्ट किसी भी तरह से आपका अभी का परफॉर्मेंस को अफेक्ट करेगा, उसका कोई लेना देना नहीं है। अगर आप आज जो है मेहनत करने के लिए तैयार हैं आने वाले एक साल डेढ़ साल तक, क्योंकि ये एक लंबा प्रोसेस होता है पीएससी एग्ज़ाम का, तो अगर आप एक कंटिन्यूअस एफर्ट आप डालने के लिए तैयार हैं तो फिर आपका पुराना रिजल्ट मैटर नहीं करता है, ठीक है, कि आप स्कूल में क्या परसेंटेज लाए थे, कॉलेज में क्या लाए हैं, उसका कहीं कोई उपयोग नहीं है, ठीक है। तो अपने दिमाग से ये सब निकाल करके, और अगर आप करना चाहते हैं, अभी हम देखेंगे कि आप में क्या क्वालिटीज़ रिक्वायर्ड है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए। अगर आप वो सब क्वालिटीज़ अपने अंदर इनकलकेट करके और आप रेगुलर मेहनत करने के लिए तैयार हैं बिना कुछ दाएं बाएं सोचे हुए, तो of course you can do it. जो सेकंड क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिया है वो है कि इसको तैयारी करने में समय कितना लगता है। देखिए ये जो है सो इसका कोई एक आंसर नहीं दिया जा सकता है, ये आपका डिफरेंट इंडिविजुअल्स का अपना अपना कैपेबिलिटी पे निर्भर करता है कि आपको कितना वक्त लग सकता है प्रिपेयर प्रिपेयर करने में, है ना। आप हमारे हिसाब से छः से आठ महीने एक एवरेज आप मान सकते हैं, आपको इतने महीने तो तैयारी करने के लिए, अच्छे से तैयारी करने के लिए चाहिए ही चाहिए, है ना। आ, आपको ऐसे एग्जाम्पल्स भी दिखेंगे जहाँ पर कि इससे कम समय में भी लोगों ने तैयारी किया है और इससे ज़्यादा वक्त भी लिया है लोगों ने तैयारी करने के लिए। तो ये सब कैपेबिलिटीज़ पर निर्भर करता है। सेकंड, आपको कितना टाइम मिल रहा है पढ़ाई करने के लिए उस बात पर निर्भर करता है। तो ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिफ़र करता है, यहाँ पर कोई एक इसका जवाब नहीं दिया जा सकता है। इसका जवाब ढूंढने के लिए आपको सिलेबस देखना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि किन किन किताबों को आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इसका फैसला आप खुद ही बेहतर कर सकते हैं कि आपको कितना समय लगेगा ये सब करने में, ओके। तो एक एवरेज आप मान कर चलिए कि छः से आठ महीने का समय आपको लग सकता है इसका, आपको मतलब जिसको कहते हैं फील आने में, है ना, कि हाँ अब मैंने कुछ काम कर लिया है इसमें, अब आप जो है सो रेडी हैं आगे बढ़ने के लिए, ओके। तो हमारे हिसाब से ये जो है सो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिफ़र करता है।
अब एक सवाल उठता है, कई बार कई लोग बिजी होते हैं, है ना, कुछ लोग नौकरी में या घर के काम में बिजी हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे में कन्फ्यूज़न होता है कि तैयारी करना उचित रहेगा या नहीं रहेगा। देखिए अगेन, जैसे कि मैंने पहले क्वेश्चन के जवाब में भी आपको बताया कि ऐसे कई लोग हैं, ठीक है, जो कि अलग-अलग काम में बिजी होने के बावजूद ये एग्ज़ाम को क्वालिफाई किए हैं। इनफैक्ट उनमें मोटिवेशन ज़्यादा होता है कहीं ना कहीं, जो कि आ, मतलब जो बैठकर सिर्फ पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनकी अपेक्षा जो वर्किंग होते हैं या फिर दूसरे काम में व्यस्त होते हैं, उनमें कहीं ना कहीं मोटिवेशन ज़्यादा होता है कुछ कर दिखाने का, है ना। ऐसा मुझे ऐसा लगता है। तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं ऐसा। हमारे सामने तो आ, पिछले कुछ सालों में ऐसा कई एग्जाम्पल्स आया है, कई लोग देखे हैं जो कि जॉब में रहते हुए भी अच्छा किए हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये डिसाइडिंग फैक्टर है। अगर आप मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो आप डेफिनेटली ये कर सकते हैं। इनफैक्ट सबसे रिसेंट ही एग्जांपल देखा जाए तो हमारा मतलब हमारे सामने कितने लोग हैं जो जॉब कर रहे हैं, मतलब I I know one person at least जो कि मतलब he is busiest of the person है ना, आप कह सकते हैं मतलब बहुत बिजी लाइफ है, इसके बावजूद बड़े ही आसानी से और काफ़ी मार्जिन से उन्होंने जो है सो पीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था। मेंस भी देखिए अब आगे ईश्वर की कृपा और अच्छा हुआ तो फाइनल सिलेक्शन भी होगा। तो मुझे नहीं लगता कि ये जो है आ, कोई आ, मतलब आप कह सकते हैं डिटरेंट है कि मैं अगर जॉब में हूँ तो नहीं कर सकता हूँ या मैं घर में बिजी हूँ तो नहीं कर सकता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप एफर्ट डालने के लिए तैयार हैं तो तैयारी किया जा सकता है एग्ज़ाम का। ओके, अगेन एक नेक्स्ट क्वेश्चन उठता है दिमाग में कि कितना टाइम डेली आपको डिवोट करना पड़ेगा। तो ये अगेन पहला आप कह सकते हैं ये जो दूसरा क्वेश्चन था उसी का ये एक्सटेंशन है। ये भी डिपेंड करता है आपका आ, कह सकते हैं आपकी आपको कितना समय मिलता है पढ़ने के लिए। अगर आप सिर्फ प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको चार से छः घंटे इफ़ेक्टिव स्टडी ज़रूर करना चाहिए। इफ़ेक्टिव स्टडी, इफ़ेक्टिव स्टडी यानी कि उस समय आप बिल्कुल ना टीवी देख रहे हैं ना मोबाइल देख रहे हैं, कुछ भी नहीं, इतना बिल्कुल आपका इफ़ेक्टिव टाइम निकलना चाहिए पढ़ाई का, है ना। ये काफ़ी होता है दस पंद्रह घंटा, वो सब जो है सो कंटिन्यूअसली मेंटेन नहीं किया जा सकता है, लाइक एक साल डेढ़ साल दो साल, है ना, वो सब। हाँ, एग्ज़ाम आता है तो डेफिनेटली हमारा पढ़ाई का ड्यूरेशन बढ़ जाता है उस टाइम, तो फिर आप जितना ज़्यादा पढ़ेंगे, थोड़ा रिवीजन ज़्यादा होगा, उतना आपका जो सारा कंटेंट है वो कंसोलिडेट होगा आपके माइंड में और आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। ये इन जनरल डेज़ का बात हो रहा है, जबकि आपका एग्ज़ाम अभी पास में नहीं आया है, तो इन जनरल अगर आप इतना टाइम आप पुट इन करने के लिए तैयार हैं तो फिर मुझे लगता है कि this is a decent amount of time जो कि आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करवाने के लिए काफ़ी होगा, है ना। तो चार से छः घंटे एटलीस्ट इफ़ेक्टिव पढ़ाई होना चाहिए। ये अलग-अलग इंडिविजुअल्स पे अलग-अलग अगेन डिपेंड करता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मे भी उतना आपको क्लियर दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पर है कि आखिर इस एग्ज़ाम को इतना टफ क्यों बोला जाता है? तो क्या क्वेश्चन बहुत टफ आता है? तो देखिए, इसका सिंपल सा जवाब है कि एग्ज़ाम टफ होने का मेन रीज़न ये होता है कि क्वेश्चन टफ आए या ना आए उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। कभी टफ भी आता है, कभी आसान भी आता है, वो सबसे उतना फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इसका जो तैयारी करते हैं उन सभी को एक आप कह सकते हैं कि एक जनरल अवेयरनेस होता है उन सारे क्वेश्चंस का, चाहे पीटी हो, मेंस हो, है ना, उसका एक जनरल अवेयरनेस उनको होता है। यहाँ पर टफ बना देता है इसको नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स, है ना, बहुत ज़्यादा लोग जो है सो इन एग्ज़ाम्स में अपीयर होते हैं, ठीक है ना, और इनमें भी सीरियस स्टूडेंट्स का जो है परसेंटेज आजकल काफ़ी बढ़ते जा रहा है, ठीक है। और दूसरी बात कि यहाँ पर सीट्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं, ठीक है, लाखों लोग अपीयर होते हैं फॉर लाइक 200 और 300 सीट्स, है ना। तो ये सब जो फैक्टर है जिसकी वजह से ये टफ हो जाता है, है ना। तो अगर आप इन सीरियस कैंडिडेट्स के बीच कॉम्पीट करने के लिए तैयार हैं तो फिर कोई टफ नहीं है, आप आराम से इसको कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसे जो है आपका जो भी आपको बुक बताया जाता है, जो भी आपके टीचर्स आपको बताते हैं, उन सबको आपको अच्छे से करना पड़ता है। इसमें तो खैर ये सब तो बहुत रेगुलर बात हो गया, लेकिन इस एग्ज़ाम को टफ बनाता है इसका कंपटीशन, सीरियस स्टूडेंट्स का संख्या काफ़ी इसमें बढ़ते जा रहा है और प्लस जो सीट्स का संख्या है वो काफ़ी कम होता है, इसकी वजह से ये एग्ज़ाम टफ हो जाता है थोड़ा, ठीक है। और प्लस आपका कई सारा मतलब कह सकते हैं आपका क्वालिटीज़ का भी यहाँ पर टेस्ट हो जाता है ना, आपका पेशेंस हो गया, आपका डिसिप्लिन हो गया, आपका डेडिकेशन, डिवोशन, आपका कंसिस्टेंसी, मतलब आपका जो भी ये सब क्वालिटीज़ है पढ़ाई का, ये सब यहाँ पर टेस्ट हो जाता है। तो ये सब चीज़ जो है इसको टफ बनाता है ना, एक साल, दो साल, तीन साल प्रोसेस में बने रहना कंसिस्टेंटली, ये सब मतलब एक बहुत ही डिफ़िकल्ट इसको चीज़ बना देता है। ओके, अगर आप इतना एफर्ट पुट इन करने के लिए तैयार हैं तभी ये एग्ज़ाम जो है सो क्रैक कर पाएंगे। नेक्स्ट है उन क्वालिटीज़ के बारे में आ, आपको जानना चाहिए जो कि इम्पॉर्टेंट है अगर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करते हैं तो, क्वालिफाई करना चाहते हैं तो। देखिए, कुछ चीज़ इसमें आप समझ लीजिए कि आपके पास होना मस्ट है, ठीक है, उसके बिना काम नहीं चलने वाला है। और ये क्वालिटीज़ आपको एक महीने, दो महीने या तीन महीने के लिए नहीं होने चाहिए। ये क्वालिटीज़ आपको बिल्कुल अभी से इनकलकेट करना है और आपके रिटायरमेंट तक आप में ये क्वालिटीज़ होने आ, होना चाहिए, तभी आप एक अच्छा और फुलफिलिंग करियर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो खैर वो तो सिलेक्शन के बाद का बात है, सिलेक्शन के पहले जो है कुछ चीज़ आप समझ लीजिए। पहला तो कि विश्वास रखिए, हर उस चीज़ में जिस, जिसको कि आप फॉलो कर रहे हैं, चाहे वो अपने आप को हो, आपका बुक्स हो, आपका सोर्सेज हो, आपका टीचर हो, आपका जो भी आपका साथी है इस प्रिपरेशन में, उस पर आपको फेथ रखना पड़ेगा। और सबसे ज़्यादा तो खुद पर रखना पड़ेगा कि हाँ हम कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर मेरा एक प्रॉपर मेथोडोलॉजी के साथ और बाकी क्वालिटीज़ अपने अंदर इनकलकेट करते हुए हम आगे बढ़ते रहेंगे, सही दिशा में आगे बढ़ते रहेंगे, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, सही डायरेक्शन बहुत ज़रूरी है, तो डेफिनेटली चांसेस है कि आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर जाएंगे, है ना। फेथ के अलावा आपको डिसिप्लिन, अगेन ये भी एक ऐसा क्वालिटी है जो बहुत ज़रूरी है, है ना। डिसिप्लिन के अलावा आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि मतलब नींद टूटा है तो एक दो महीना खूब पढ़ लिए और उसके बाद फिर जो है सो छोड़ दिए पढ़ाई, ऐसे नहीं। आपको कंसिस्टेंटली जब तक आपका फाइनल रिजल्ट में नाम नहीं आ जाता है आपको कंसिस्टेंटली पढ़ाई करना पड़ेगा। जैसे आप पढ़ रहे थे बिल्कुल वैसे ही, है ना। वो चार पाँच घंटे जो इफ़ेक्टिव स्टडी का बात मैंने ऊपर किया वो आपको रेगुलरली करना पड़ेगा। कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक दिन भी आप किसी तरह, किसी भी तरह से मिस करते हैं इन चीज़ों को, तो फिर आप समझिए कि अदर पर्सन्स जो है सो आपके लिए वेट नहीं कर रहे हैं, वो उस दिन भी पढ़ाई किए होंगे, वो उस दिन भी कुछ सीखे होंगे, वो कुछ उस दिन भी कुछ रिवाइज़ किए होंगे, है ना। तो कहीं ना कहीं पीछे छूट जाने का ये भी एक वजह होता है कि कंसिस्टेंसी कई लोग मेंटेन नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट है फोकस। इस पर मैं डिटेल में बात करूंगा एक दिन। कई बार ऐसा होता है कि चलिए आज थोड़ा सा जनरल बात कर लेते हैं इस फोकस वाले कंपोनेंट पर। कई बार ऐसा होता है कि एग्ज़ाम का तैयारी करते समय फोकस हम लोग लूज़ कर देते हैं। उसका कई सारा वजह हो सकता है, ठीक है ना। सोशल फैक्टर हो सकता है, आपका पर्सनल फैक्टर हो सकता है, कई वजह हो सकता है फोकस लूज़ करने का। एक फैक्टर और होता है, वो है डिफरेंट एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट करना। ये एग्ज़ाम आया तो इसका तैयारी करने लगे, वो आया तो उसका करने लगे, फिर कोई और आया तो उसका करने लगे। इसके बारे में मैं सेपरेटली बात किया हूँ एक वीडियो में, वो ज़रूर देखिएगा अगर आपको इस तरह का कोई प्रॉब्लम है तो, ठीक है। तो फोकस मेंटेन करना भी बहुत ज़रूरी है जिस भी एग्ज़ाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, तो फोकस is also important. और नेक्स्ट है आपका हार्ड वर्क, है ना। फोकस्ड भी है आप, कंसिस्टेंट भी है, डिसिप्लिन्ड भी है, फेथ भी है, सब कुछ है आप में, लेकिन मेहनत नहीं कर रहे हैं, तो फिर अगेन ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना काफ़ी मुश्किल होगा। तो hard work is also important. अब जो लास्ट पॉइंट मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ आपसे, ठीक है, कि सब कुछ हम जान गए, सब कुछ हम अच्छा कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं सही दिशा में, जैसे जैसे बोला गया था वैसे किए, तो क्या गारंटी है क्या कि हम क्वालिफाई हो ही जाएंगे?
तो हार्ड वर्क ही सब कुछ है या फिर लक जैसा भी कुछ होता है यहाँ पर? तो देखिए, लक जो होता है ये इसको अब डिफाइन करना तो मुश्किल है हमारे लिए, ठीक है, लेकिन इतना समझ लीजिए कि ये हार्ड वर्क या अब तक यहाँ से लेकर यहाँ तक हम लोग जो भी सीखे हमारे हाथ में वही है, ठीक है, इसका हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं, इससे ये तो बिल्कुल सत्य है, इसका कुछ नहीं किया जा सकता है। इसका जो प्रोबेबिलिटी है लक का, उसको बढ़ाया जा सकता है। कैसे? इसको बढ़ाकर। अगर आप हार्ड वर्क को बढ़ाएंगे तो डेफिनेटली लक जो है बढ़ता ही जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर आपका कमी रह गया तब तो फिर ये तो बिल्कुल वैनिश ही हो जाता है, ये बिल्कुल गायब ही हो जाता है, ठीक है। इस तरह का एग्जाम्स में अगर ये वाला कंपोनेंट, हार्ड वर्क वाला कंपोनेंट मिसिंग है और सिर्फ इसके भरोसे जाया जाए तो स्ट्रेट नो है, ठीक है, क्वालिफिकेशन स्ट्रेट नो है, ओके। तो ये तभी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं जबकि आपका हार्ड वर्क जो है प्रेजेंट है आपके प्रिपरेशन पे, ठीक है। तो गारंटी ऐसा कुछ नहीं होता है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में, ठीक है। एक थोड़ा मोड़ा कोई डिस्ट्रैक्शन आ गया एग्ज़ाम के समय, एग्ज़ाम के समय तबीयत ख़राब हो गया, कुछ हो गया, सारा साल का मेहनत बर्बाद हो जाता है कई लोगों का। तो गारंटी जैसा कुछ भी नहीं होता है, लेकिन हाँ, अगर आपको जो भी चीज़ बताया गया है, जो भी क्वालिटीज़ आपके अंदर इनकलकेट करने के लिए आपको कहा गया है और आप हार्ड वर्क करने के लिए तैयार हैं उन क्वालिटीज़ के साथ सही डायरेक्शन में, है ना, सही तरीके से, तब जा कर के संभवतः आपका लक आपका साथ देगा और आप एग्ज़ाम ज़रूर क्वालिफाई कीजिएगा, ठीक है। और इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना कई लोगों का जो है सो बिल्कुल सपना होता है, है ना। तो ये कोई छोटा मोटा एग्ज़ाम तो है नहीं, तो ये सारा क्वालिटीज़ आपके अंदर होना चाहिए। ये बिल्कुल पहला सेशन था जो आ, मैंने आप लोगों को आज दिया। I hope कि कुछ चीज़ आपको क्लियर होना शुरू हो गया होगा। नेक्स्ट सेशन में हम लोग बात करेंगे बुक्स और सोर्सेज के बारे में जो आपके 11th jpsc के लिए यूज़फुल है। कई लोग जो है सो आ, मुझे मैसेज भी किए थे कि ऐसा है कि ये बुक से क्वेश्चन नहीं आया था या वो बुक अच्छा नहीं था, तो सारे बार सारा एस्पेक्ट पर बात किया जाएगा नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। तो उसको कल देखेंगे वो पार्ट हम लोग, और इसी तरह से आने वाले टाइम में हम लोग हर एक एस्पेक्ट को डिस्कस करेंगे, आपका पीटी और मेंस के बीच कैसे बैलेंस बनाकर आपको चलना चाहिए और इन सब बारे में भी बात होगा, टाइम मैनेजमेंट के बारे में भी बात होगा, क्योंकि आपको फाइनल क्वालिफिकेशन लेना है, आपको सिर्फ पीटी नहीं क्वालिफाई करना है, ठीक है। तो हर एक एस्पेक्ट पर यहाँ पर बात होगा और आप लोग इसी तरह बने रहिए यहाँ पर, ठीक है। Last one and half year में मैंने काफ़ी कुछ आप लोगों के साथ डिस्कस किया है, तो मे बी आप में से जो पुराने स्टूडेंट्स हैं वो, वो इन सारे में से कई सारा बात सुन चुके होंगे हमारे मुंह से पहले भी, लेकिन ठीक है, ये एक कंसोलिडेटेड फॉर्म में है। एंड आपको इसके बाद भी कोई कन्फ्यूज़न रहता है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट करके बताइएगा, उस बारे उसको भी डिस्कस करने का कोशिश हम यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, हम लोग एसेंशियल बुक लिस्ट के बारे में बात करेंगे जो आपको पढ़ना ही चाहिए as a civil services aspirant, आपको उन बुक्स को ज़रूर पढ़ना चाहिए, ठीक है। उस बारे में बात करेंगे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। फिर अपना ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you.